चलिए आज बनाते हैं लौकी के मलाई कोफ्ते, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, जिसे आप व्रत में बहुत आराम से खा सकते हैं। यहाँ मैंने आधा कप काजू लिए हैं, उसे मैंने आधे घंटे के लिए पानी में, गर्म पानी में सोक कर दिया था। अब एक मिक्सर जार में मैंने वही काजू लिए हैं, पानी निकाल दिया उसका। साथ में लिया है मैंने नारियल का बुरादा। अगर आपके पास फ्रेश नारियल हो तो दो चम्मच आप वो ले लीजिए, नहीं तो दो चम्मच नारियल का बुरादा। थोड़ा सा दूध डाल के हमने इसका फाइन पेस्ट बना लेना। अब इधर कढ़ाई में देसी घी लेंगे, उसमें डाला है मैंने लौंग है, इलायची है, दालचीनी है, वो हम डालेंगे। देखिए यहाँ पर ना हम जितनी कुकिंग आज कर रहे हैं हम लो फ्लेम पर करेंगे, हाई बिल्कुल नहीं करनी, नहीं तो gravy का कलर चेंज हो जाएगा। अब इसी घी में मैं रोस्ट कर रही हूँ ग्रेट करा हुआ अदरक और हरी मिर्च। साथ में जो हमने काजू का पेस्ट बनाया था हम वो डाल देंगे इसमें। ये देखिए दूध आप उतना ही डालेंगे काजू के पेस्ट में जितनी उसकी gravy हमें अच्छे से पिस जाए बस। और हमने सो करके रखे थे काजू, वो आराम से उसकी gravy बन जाती है, उसका आराम से पेस्ट बन जाता है। ये देखिए इसे लो फ्लेम पर लगातार हम भूनते जाएंगे तो ये इस तरह से गाढ़ी हो गई है। तो अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच फ्रेश दही। अगर बीच में आपको लगे ना कि आपका जो gravy है बॉटम से चिपक रही है या आपको मिक्स करने में प्रॉब्लम आ रही है तो एक दो चम्मच आप पानी या दूध भी यूज़ कर सकते हैं। अब दही को भी हम बहुत अच्छे से पका लेंगे लो फ्लेम पर ही। और हमेशा कुकिंग जो होती है ना दही वाली, वो लो फ्लेम पर करी जाती है ताकि दही फटे नहीं। ये देखिए बहुत अच्छे से जो हमारी gravy है पक गई है। मैंने अभी नमक मसाला कुछ नहीं डाला है। अब थोड़ा सा पानी डालें क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक हो गया था, जिसमें हमने काजू का पेस्ट बनाया था ना, वही पानी मैंने इसमें डाल दिया है। ये देखिए अभी ये कैसे क्रीमी हो गई है ना, थोड़ी हम ज़्यादा ही रनी रखेंगे क्योंकि जब कोफ्ता में डिप करेंगे ना तो वो gravy वो बहुत सोक कर लेता है। Gravy बन गई, अब इसे हम साइड में करते हैं। अब बनाते हैं कोफ्ता। लौकी को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल के ना इसे हम साइड में रख देंगे ताकि जितना लौकी का पानी है वो निकल जाए। और लौकी में ना अगर ज़्यादा पानी होगा तो उसमें बाइंडिंग के लिए हमें ज़्यादा चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी, तो लौकी का फ्लेवर तो ख़त्म ही हो जाएगा। दस मिनट बाद लौकी का जितना पानी था वो मैंने निचोड़ दिया। अब ये है इसमें ग्रेट करा हुआ आलू और ग्रेट करा हुआ पनीर। ये तीनों चीज़ों में ध्यान रखिएगा मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पनीर में भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अब इसमें नमक डालेंगे, आप हरी मिर्च, लाल मिर्च, काली मिर्च, स्पाइसी आप अपने अकॉर्डिंगली आप कर सकते हैं। अब इसमें अदरक भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। देखिए जितना मॉइस्चर अगर निकला लौकी में या पनीर में तो आपको उतना ही बाइंडिंग ज़्यादा करनी पड़ेगी। अब इसमें मैं डाल रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा बाइंडिंग डालेंगे हम चावल का आटा, जो हम व्रत में खाते हैं ना, सामक वाला चावल आटा, वो। अब इसे मिक्स कर लेंगे, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है, नहीं तो लौकी का फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा, चावल आटे की ही आपको फ्लेवर आएगा। या आप सिंघाड़े का आटा डाल लो, लेकिन कुट्टू का आटा मत डालिएगा, नहीं तो उससे ना जो कोफ्ते का कलर है वो डार्क हो जाता है, क्योंकि वो डार्क कलर में होता है। अब इस तरह से मैंने इसकी बॉल्स बना ली हैं। आप या तो इसे एज इट इज़ फ्राई कर लीजिए, लेकिन मैं इसे शैलो फ्राई करूँगी इस तरह सिलेंड्रिकल शेप देकर। ये देखिए मुझे ना ये शेप कोफ्तों में बहुत अच्छी लगती है तो इसलिए मैं ये शेप में बना रही हूँ मलाई कोफ्ते जो होते हैं। अब यहाँ पर मैंने देखिए थोड़ा सा तेल लिया है क्योंकि हमने शैलो फ्राई करना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे बस साइड चेंज करते हुए आप इसे शैलो फ्राई कर लीजिए। बहुत आराम से हो जाते हैं, बाइंडिंग की देखिए ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि हमने थोड़ा सा आटा भी डाला है और आलू भी जो है वो बाइंडिंग एजेंट का ही काम करता है और आलू में बिल्कुल मॉइस्चर नहीं था, वो ऑलरेडी फ्रिज से बाहर पड़ा था। ये देखिए अब फ्राई हो गए चारों तरफ से बहुत अच्छे से। अब इसे हम निकाल लेते हैं। ये हो गए। अब अपनी gravy देख लेते हैं। gravy ठंडी होने के बाद थोड़ी थिक हो ही जाती है, तो पहले सीजनिंग करते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सेंधा नमक। नमक आप ध्यान से डालिएगा क्योंकि जो कोफ्ते बनाए हैं उसमें भी नमक है। और बढ़िया फ्लेवर के लिए हम डालेंगे जायफल, ये ज़रूर डालिएगा, हो तो ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं। थोड़ा सा इलायची पाउडर, ये बहुत एक फ्रेशनेस देंगे, बहुत अच्छा एरोमा आएगा आपकी gravy में। तो लीजिए इसे भी हमने मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा दूध डाला है मैंने, अप्रॉक्सीमेटली ये डला है आधा कप, आधे कप के अकॉर्डिंगली। आप ज़्यादा भी डाल लोगे, gravy थोड़ी ना आपको पतली ही रखनी है क्योंकि कोफ्ते एब्जॉर्ब कर लेता है। अब इसमें मैंने डाला है खोया मावा, ये ज़रूर डालिएगा, इससे ना बहुत अच्छा एक टेक्सचर आता है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनेगा। मिक्स करने के बाद जब खोआ अच्छे से मिक्स हो जाए, गैस ऑफ कर दीजिए और बारी है प्लेटिंग की। यहाँ मैंने देखिए ये कोफ्ते मैंने इस तरह से रख दिए हैं और उसके ऊपर हम अच्छे से अपनी gravy पोर कर देंगे। अगर आप कोफ्ते डाल दोगे ना gravy के बीच में तो ये बहुत जल्दी मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेंगे, सारी gravy ये सोख लेते हो तो gravy एकदम ख़त्म हो जाएगी, सूख जाएंगे। इसे जब आप सर्विंग करने जा रहे हैं तब आप इस तरह से प्लेटिंग कीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से इसकी सारी gravy इतनी बढ़िया टेस्टी बनी है ना। इसके ऊपर मैंने डाले हैं काजू और ये किशमिश फ्राई करके, बहुत अच्छा एक मीठापन आता है ना। ये देखिए, देख रहे हैं ना gravy का रंग, क्योंकि सारी कुकिंग हमने लो फ्लेम पर रखी है और आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है क्योंकि मलाई कोफ्ते में जो gravy आपने ना वाइट gravy वाली बनाई है, है ना मज़ेदार, है ना टेम्पटिंग। <clears throat> तो इस व्रत में आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये व्रत में भी आप बड़े आराम से खा सकते हो। कुट्टू की रोटी के साथ खाइए, चावल के आटे की रोटी के साथ खाइए, सिंघाड़े की रोटी के साथ खाइए, जो आप व्रत में खाइए। इतने सॉफ्ट, इतने अंदर से बिल्कुल रस भरा हुआ है इसमें, देखिए है ना। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप ये सब्ज़ी और मुझे बताइएगा आपको ये कैसी लगी। I hope आपको पसंद आएगी। जय माता दी।